Class 12 chapter number 7 adjoint and inverse of a matrix, RD Sharma exercise 7.1 का एग्जांपल नंबर 7 है। So that A equal to this satisfies this equation and hence find A inverse. ठीक है, पहले हमको क्या करना है, दिखाना है, ये चीज प्रूफ करना है कि A जो है वो इसको सेटिस्फाई कर रहा है। अब जैसे हम कोई इक्वेशन लें x square minus five x plus six equal to zero, ठीक है, हमने कोई भी इक्वेशन लिया x x x square minus five x plus six, हमने रैंडमली सा कोई भी इक्वेशन लिया है, ठीक है। तो हम अगर किसी भी एक पार्टिकुलर पॉइंट पर बोले x इक्वल टू टू इसको सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आप चेक करके बताओ। आप चेक करो कि x इक्वल टू टू इसको सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो आप क्या करोगे, सिंपली टू यहाँ पे रिप्लेस करोगे। अगर आप टू यहाँ पे रिप्लेस करके और सॉल्व करोगे, अगर वो ज़ीरो के इक्वल आ गया तो बोलोगे सेटिस्फाई कर रहा है, अगर नहीं आया तो बोलोगे सेटिस्फाई नहीं कर रहा। जैसे आप डाल के देखो, टू आप x के जगह टू रिप्लेस करो, ये हो जाएगा टू का square five into two plus six, क्या हो गया फोर, और ये हो गया माइनस टेन प्लस सिक्स। अब देखो सिक्स प्लस फोर टेन और माइनस टेन जीरो, तो आप देख लो x इक्वल टू टू जो है वो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। मतलब आप आपने x की जगह टू रिप्लेस करा और ज़ीरो के इक्वल आ गया तो सेटिस्फाई कर रहा है। उसी तरह से अगर आपने x की जगह वन रिप्लेस करो, आप वन का square minus five into one plus six, तो हो गया one minus five plus six, तो सिक्स प्लस वन सेवन और seven minus five two, two तो ज़ीरो के बराबर नहीं आया भैया, टू ज़ीरो के बराबर नहीं है, तो भैया ये वाला जो पॉइंट है ना वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है इस इक्वेशन को, ठीक है। ऐसे ही करोगे। अब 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 तो बोला है so that A satisfies the equation, satisfy कर रहा है इक्वेशन को, आप प्रूफ करो। तो हमको क्या प्रूफ करना है कि हम ए, ए को अगर हम यहाँ पे रिप्लेस करें, ए को रिप्लेस करें, मतलब x के जगह ए रिप्लेस करें तो क्या बनेगा, a square minus six a plus seventeen, ये जो चीज़ है वो पूरा ज़ीरो के इक्वल आ जाए। हमको ये प्रूफ करना है, हमको ये प्रूफ करना है कि ए जो है वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। तो इस चीज़ को हमको प्रूफ करने के लिए आप क्या करना होगा कि आप ए को यहाँ पे रिप्लेस कर दो एक्स के जगह और वो पूरा क्वांटिटी ज़ीरो के इक्वल आ जाएगा। तो हम बोलेंगे हाँ जी ए जो है वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है।
तो आप नाउ लेके चलो, ए यहाँ पे रिप्लेस कर दो, A square minus six A plus seventeen I. Matrix के केस में ये जो वन है ना वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स में चेंज हो जाता है, ठीक है। ए आप रिप्लेस करो तो ए स्क्वायर। अब देखो ए स्क्वायर है क्या आपके पास? नहीं है भैया, ए स्क्वायर नहीं है हमारे पास, तो निकालना पड़ेगा आपको। ए स्क्वायर निकालते हैं। ए स्क्वायर कैसे निकालते हैं? ए इंटू ए, ए क्या है? Two three minus three four, two three minus three four, ठीक है। अब इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करो, तो दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं? रो को कॉलम के साथ करते हैं। कैसे करते हैं? तो रो को कॉलम के साथ करते हैं। लेकिन मैं रो को कॉलम के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं? तो अब देखो ये रो है, मान लेते हैं इस मैट्रिक्स का ये रो है और इस मैट्रिक्स का ये कॉलम है। अब देखो इसके रो में कितने एलिमेंट्स? एक दो, दो एलिमेंट्स हैं। इसके कॉलम में कितने एलिमेंट्स हैं? एक दो, दो एलिमेंट्स हैं। चलिए ये दो एलिमेंट्स हमने नाम दे दिया कुछ इस तरह से, ठीक है। अब आप देखो हम ना, हम चाहते हैं कि इस वाले रो को पहले हमें ये पता करना था कि इन दोनों को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, तो हमें पता चला कि हाँ दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास एक टेक्निक है कि रो को कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करो, ठीक है। रो को कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन कैसे करेंगे? तो क्या होता है कि हम चलिए मान लेते हैं कि इस वाले रो को हम इस कॉलम से मल्टीप्लाई करें, तो कैसे करेंगे कि फर्स्ट वाले को फर्स्ट से मल्टीप्लाई करो, फर्स्ट रो के फर्स्ट एलिमेंट को कॉलम के फर्स्ट एलिमेंट से मल्टीप्लाई करो, और सेकेंड वाले को सेकेंड से मल्टीप्लाई करो, सेकेंड रो के सेकेंड सेकेंड रो के सेकेंड रो के सेकेंड एलिमेंट को कॉलम के सेकेंड एलिमेंट से मल्टीप्लाई करो और फिर उनको ऐड कर दो, ठीक है। तो अब देखो हम कैसे करेंगे। हम ना इस वाले रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई कर दो, टू इंटू टू फोर और minus three into three minus nine. Obvious बात है सम है तो प्लस माइनस वापस से माइनस ही बन जाएगा, तो हम सीधे सीधा माइनस ही लिख दिया। Four minus nine minus five. फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से, तो two minus three minus six minus three into four minus twelve minus six minus twelve minus eighteen, ठीक है। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से three into two six four into ये थ्री है ना, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो six plus six plus twelve eighteen. फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से three into three minus nine और four into four sixteen minus nine plus sixteen seven, ठीक है। ए स्क्वायर ये चीज़ आ गया, ए स्क्वायर आप यहाँ पे रिप्लेस कर दो।
Minus five eighteen minus eighteen seven, minus six A, A क्या है two three minus three four plus seventeen I, I मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स, आइडेंटिटी मैट्रिक्स कैसा होता है वन जीरो जीरो वन, ये होता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ठीक है। Minus five minus eighteen, eighteen seven minus, आप इस सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई करो, सिक्स को कैसे हम अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये मैट्रिक्स है ना, तो मैट्रिक्स में कैसे मल्टीप्लाई होगा स्केलर, तो हर एलिमेंट से six into two twelve, six into minus three minus eighteen, six into three eighteen और six into four twenty four plus इसको अंदर आप मल्टीप्लाई करो तो seventeen into one seventeen, seventeen into zero zero, seventeen into zero zero, seventeen into one seventeen, ठीक है। फिर आप इन दोनों को माइनस करो, minus five minus twelve minus seventeen minus eighteen और ये माइनस एटीन जीरो हो जाएगा। आप देखो minus eighteen minus of minus eighteen minus eighteen, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा एटीन, एटीन और माइनस एटीन कैंसिल जीरो, लिख दो zero, eighteen minus eighteen zero, seven minus twenty four, seven minus twenty four क्या हो जाएगा, माइनस सेवनटीन हो जाएगा, प्लस ये सेवनटीन जीरो जीरो सेवनटीन, ठीक है। अब नेक्स्ट आप देखो, नेक्स्ट क्या करेंगे, आप इन दोनों को ऐड करो तो कैसे करते हैं, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड करते हैं, minus seventeen plus seventeen zero, zero plus zero zero, zero plus zero zero, minus seventeen plus seventeen zero, ये हो गया। अब देखो ये जीरो मैट्रिक्स है ना, तो इसको हम जीरो ही लिखते हैं, ठीक है, ये जीरो मैट्रिक्स है, इसको हम जीरो ही लिखते हैं, तो जीरो हो गया। तो दैट इज हम कहाँ से चले थे, हम चले थे A square minus six A plus seventeen I, और हम कहाँ पे पहुँच गए, इक्वल टू जीरो पे। तो हमको यही ना प्रूफ करना था कि इस इक्वेशन को ए सेटिस्फाई कर रहा है। तो आप देख लो ए सेटिस्फाई कर रहा है, तो दस आप लिख सकते हो कि A satisfies the equation, satisfies this equation, कौन सा इक्वेशन, तो x square minus six x plus seventeen which is equal to zero, ठीक है। अब हमको क्या करना है, इनवर्स निकालना है, तो अगेन आप यहीं से चलो, आपको इनवर्स निकालना है तो मैंने आपको क्या बताया, अगर हमें कभी भी इक्वेशन दी हो, दी हुई, दी हुई हो, हमें कभी भी इक्वेशन दी हुई हो तो हम इनवर्स वाला फॉर्मूला नहीं लगाते, हम ये वाला फॉर्मूला नहीं लगाते हैं इनवर्स निकालने के लिए, adjoint of A upon determinant of A, ये वाला फॉर्मूला हम यूज नहीं करते। कब जी, कब भैया, जब इनवर्स दिया हुआ हो। कब, जब इनवर्स दिया हुआ हो, तो हम डायरेक्टली इस, इसकी मदद से, जो इक्वेशन है उसकी मदद से हम इनवर्स निकालते हैं, इजीली इनवर्स आ जाता है। आप देखो क्या है हमारे पास equation, A square minus six A plus seventeen I which is equal to zero. आपको ए इनवर्स निकालना है ना, दोनों साइड ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दो। तो multiplying both side by A inverse, ठीक है। ए इनवर्स यहाँ मल्टीप्लाई करोगे, A inverse A square minus six A plus seventeen I which is equal to A inverse into zero. A inverse इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो A inverse into A square, A inverse इसके साथ तो minus six A inverse into A plus A inverse इसके साथ मल्टीप्लाई होगा seventeen I into A inverse which is equal to A inverse को जीरो के साथ मल्टीप्लाई करोगे जीरो हो जाएगा। आप देखो किसी भी मैट्रिक्स को जीरो मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो ऑब्वियस बात है जीरो ही होने वाला है, ठीक है। अब आप देखो आपने प्रॉपर्टी पढ़ा होगा, मैट्रिक्स के केस में भी ये प्रॉपर्टी वर्क करता है। ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन क्या होता है, ए की पावर एम प्लस एन होता है। When bases are same powers are added, A की पावर एम इंटू ए की पावर एन को हम क्या लिख सकते हैं, ए की पावर एम प्लस एन लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा ए की power two minus one, two minus one one होता है, तो ये हो गया ई माइनस, और आपने सारा प्रॉपर्टी में पढ़ा है ए इंटू ए का इनवर्स, मतलब किसी भी मैट्रिक्स को आप उसी के इनवर्स से मल्टीप्लाई करो तो ये आइडेंटिटी आ जाता है, मतलब ये चीज़ हो गया आइडेंटिटी प्लस। आप आइडेंटिटी मैट्रिक्स को किसी के साथ भी मल्टीप्लाई कर लो कोई फर्क नहीं पड़ता है, जो मैट्रिक्स है वही रह जाता है, तो मतलब ए हो जाएगा। अगर इनवर्स है तो ए इनवर्स हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर इनवर्स है तो इनवर्स ही रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो हमको इनवर्स चाहिए ना, तो आप इस दो इस इसको इस साइड रहने दो और बाकी जो इधर वाले दो टर्म्स है उसको उधर शिफ्ट कर दो। ये, ये इधर आएगा पॉजिटिव हो जाएगा सिक्स आई, और ये इधर आएगा माइनस ए, ठीक है। अब आप ए की वैल्यू रिप्लेस कर दो। अब देख रहे हो कितने इजीली हमने इनवर्स निकाल लिया। अब इनवर्स निकालने में क्या ही रहता है, ए रिप्लेस करो आई रिप्लेस करो, खत्म, सॉल्व करो, थोड़ा सा हो गया। Seventeen A inverse which is equal to six I one zero zero one minus two three minus three four. Seventeen A inverse which is equal to, आप सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा six into one six, six into zero zero, six into zero zero, six into one six minus two three minus three four.
Seventeen A inverse which is equal to, आप माइनस करो तो हम क्या करते हैं, दो मतलब दो मैट्रिक्स को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को सब्ट्रैक्ट करते हैं। Six minus two four, zero of minus three. अब देखो zero minus of minus three, ये हो गया जीरो, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा तो जीरो प्लस थ्री थ्री हो जाएगा, तो यहाँ पे लिख दो थ्री, ठीक है। Zero minus three minus three और सिक्स माइनस फोर टू, ये हो गया ए इनवर्स। तो आप इस सेवनटीन को इधर ले आओ तो आपका ए इनवर्स निकल जाएगा। इधर सेवनटीन आएगा तो one upon seventeen, four minus three three two, ये हो गया हमारा ए इनवर्स, ठीक है। तो आप देखो एक बार, नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर एट है, for the matrix A find X and Y so that, कुछ ऐसा हो रहा है हमारे पास और हेंस फाइंड ए इनवर्स, ठीक है। हमें दो चीज़ें दो काम करनी, पहला एक्स और वाई निकालना है और दूसरा इनवर्स निकालना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस रिलेशन की मदद से एक्स वाई निकालेंगे और फिर इसी रिलेशन की मदद से हम ए इनवर्स निकालेंगे, ठीक है। अब देखो कैसे करेंगे हम। हमारे पास इक्वेशन क्या दिया हुआ है, A square plus X I which is equal to Y, ये चीज़ हमें हमारे पास दिया हुआ है। पहला हमें ए स्क्वायर की वैल्यू चाहिए जो हमारे पास नहीं है, तो निकालते हैं हम ए स्क्वायर की value. A square, A square कैसे निकालते हैं, तो ए इंटू ए, ए क्या है three seven one five, three seven one five, ठीक है। अब आप क्या करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो। आपको पता है दो मैट्रिक्स को हम कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, इसके वाले रो को इसके कॉलम से मल्टीप्लाई करते हैं। दो मैट्रिक्स को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, तो रो को कॉलम के साथ करते हैं, ठीक है। लेकिन ये तो समझ में आ गया भैया कि रो को कॉलम के साथ करते हैं, लेकिन रो और कॉलम को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, तो आप देखो, मान लो कि इस वाले मैट्रिक्स का रो है ये और इस वाले मैट्रिक्स का कॉलम है ये, ठीक है। इसमें भी दो एलिमेंट्स हैं, आप देख लो एक दो, दो एलिमेंट्स है रो में और यहाँ पे भी वन टू दो एलिमेंट्स है कॉलम में। तो आपको क्या करना होता है, फर्स्ट वाले एलिमेंट को फर्स्ट से मल्टीप्लाई करो, सेकेंड वाले को सेकेंड से करो, ठीक है, और फिर उनको ऐड कर दो। मतलब रो के फर्स्ट एलिमेंट को कॉलम के फर्स्ट एलिमेंट से और रो के सेकेंड एलिमेंट को कॉलम के सेकेंड एलिमेंट से, और फिर दोनों को ऐड कर दो, हो गया। तो आप देखो हम कैसे करेंगे।
इस वाले रो को हम इस कॉलम से कर रहे हैं, ठीक है। तो थ्री इंटू थ्री नाइन और one into seven seven, nine plus seven sixteen. फिर इस वाले रो को इस कॉलम से three into one three plus one into five five, तो थ्री प्लस फाइव एट। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से seven into three twenty one plus five into seven thirty five, thirty five plus twenty one क्या हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से seven into one seven plus five into five twenty five, तो twenty five plus seven thirty two, ठीक है। तो आप डाल दो ए स्क्वायर की जगह ये चीज़, ए स्क्वायर की जगह ये रिप्लेस करो, sixteen eight fifty six thirty two plus X I, तो एक्स और identity matrix one zero zero one which is equal to Y A, A है थ्री सेवन वन फाइव, ठीक है। सिक्सटीन एट, अब हम अंदर मल्टीप्लाई करो तो x into one x, x into zero zero, x into zero zero, x into one x. आपको पता है ना मैट्रिक्स के अगर अंदर हम कुछ मल्टीप्लाई करना चाहें तो हर एलिमेंट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी वो मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। इसी तरह से आप y को अंदर मल्टीप्लाई करो, three y, y into one y, y into seven seven y, y into five five y, ठीक है। अब इन दोनों मैट्रिक्स को ऐड करो, तो दो मैट्रिक्स को ऐड कैसे करते हैं, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड करते हैं। Sixteen plus one x sixteen x, eight plus zero eight, fifty six plus zero fifty six और thirty two plus zero zero, ठीक है। Sorry thirty two plus x which is equal to three y, y seven y, five y, ठीक है। अगर दो मैट्रिक्स इक्वल हो तो क्या होता है, उन दोनों के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट भी सेम होते हैं, तो ये इसके बराबर होगा, ये इसके इक्वल होगा, ये इसके इक्वल होगा, ये इसके इक्वल, ठीक है। तो आप पहले इन दोनों को इक्वेट करो, sixteen plus x equal to three y, फिर इसको इसके साथ तो eight equal to y, fifty six equal to seven y और three two plus x, thirty two plus x equal to five y. तो आप देखो वाई यहाँ से एट आ गया, यहाँ से भी आप सेवन के टेबल से कैंसिल करो, ये एट ही हो जाएगा, तो वाई की वैल्यू यहाँ पे भी एट आ जाएगी। तो आप वाई की वैल्यू इन y की वैल्यू एट आ गई, तो आप इन दोनों में से किसी में भी एट रिप्लेस कर दो y के जगह, तो हम ना इसी में रिप्लेस कर देते। तो आप देखो ये हो गया थर्टी टू प्लस एक्स, यहाँ पे एट डालो एट, तो ये हो गया thirty two plus x equal to eight into five forty. तो एक्स क्या हो जाएगा, इस थर्टी टू को इधर ले आओ तो फोर्टी माइनस थर्टी टू, तो एक्स एट हो जाएगा। तो आप देख रहे हो वाई भी एट एक्स भी एट, तो देयरफॉर अब यहाँ पे रिप्लेस कर दो a square plus x, x है एट, तो eight i which is equal to y a, y है एट तो एट ए, ठीक है। अब हमको नेक्स्ट क्या निकालना है, नेक्स्ट हमको निकालना है इनवर्स, फाइंड ए इनवर्स, मतलब हमको नेक्स्ट इनवर्स निकालना है। तो आपको इनवर्स निकालना है तो आप क्या करो, दो, दो, दोनों साइड ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दो। तो multiplying both side by A inverse, ठीक है। तो A inverse into A square plus eight i which is equal to eight A inverse into A, ठीक है। तो ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, A inverse into A square plus eight A inverse into I, ये तो कांस्टेंट था ना इसलिए हमने इसको डायरेक्टली बाहर कर सकते हैं, बाकी ए इनवर्स इसके साथ मल्टीप्लाई होगा which is equal to eight. और आपने प्रॉपर्टी पढ़ाई कि ए इनवर्स इंटू ए क्या होता है, आइडेंटिटी के इक्वल होता है। किसी भी मैट्रिक्स को उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करो तो क्या आता है, आइडेंटिटी आता है। तो ये हो जाएगा आई, ठीक है। और यहाँ पे आपने प्रॉपर्टी लगा दो, ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन को हम क्या लिख सकते हैं, ए की power m plus n, when bases are same power are added, तो एम प्लस एन मतलब two minus one one plus eight. और किसी भी मैट्रिक्स को आप आइडेंटिटी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करो कोई फर्क नहीं पड़ता, जो है वही रह जाता है। तो A inverse into I A inverse equal to eight i, इस ए को इधर ले आओ, eight A inverse equal to eight i minus A, eight A inverse equal to eight, I क्या है one zero zero one minus A, A है three seven one five, three seven one five.
Eight A inverse which is equal to, आप इस एट को अंदर मल्टीप्लाई करो तो eight into one eight, eight into zero zero, eight into zero zero और eight into one eight minus three seven one five, eight A inverse which is equal to eight minus three five, zero minus one minus one, zero minus seven minus seven और एट माइनस फाइव थ्री। ठीक है, ये हो गया eight A inverse. Finally A inverse क्या हो जाएगा, one upon eight, five minus seven minus one three, ये हो जाएगा ए इनवर्स। ठीक है, तो आप देखो एक बार ए इनवर्स को। ठीक है, आप चाहो तो इस वन बाई एट को अंदर मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, तो हर एलिमेंट साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो फ-, लेकिन आंसर ये होगा। ठीक है, तो आप देखो एक बार। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर नाइन है, for the matrix A, A matrix है, find the numbers A and B such that A square plus A A capital A plus B I equal to zero, hence find A inverse. ठीक है, हम ए इनवर्स पर बात पर आते हैं, हमें पहले ए और बी निकालना है। ठीक है, और हमें कुछ ऐसा हो रहा है, क्या हो रहा है, A square plus A A plus B I which is equal to zero, मतलब ऐसा हमारे पास कोई इक्वेशन दे रखा है और हमको ए और बी निकालना है। ठीक है, तो ए तो है हमारे पास, आइडेंटिटी हम लिख ही लेते हैं, ए स्क्वायर निकालते हैं पहले। तो पहले आप ए स्क्वायर निकालो, तो ए स्क्वायर कैसे निकालेंगे, ए इंटू ए, ए क्या है three one two one, three one two one. तो आप देखो ए स्क्वायर निकालने के लिए आप क्या करो, इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करो। तो इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, इसके रो को इसके कॉलम से मल्टीप्लाई करो, ये रो है इसको कॉलम से मल्टीप्लाई करो। तो किसी भी दो मैट्रिक्स के रो को कॉलम के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हो, तो आप देखो ये रो है, ये कॉलम है। ठीक है, अब मान लो कि ये इसका रो है और ये इसका कॉलम है, इसके रो में कितने एलिमेंट्स, एक और दो, दो एलिमेंट। इसके कॉलम में कितने एलिमेंट्स, एक और दो, दो एलिमेंट। तो आप क्या करो, रो के फर्स्ट एलिमेंट को कॉलम के फर्स्ट एलिमेंट से, रो के सेकंड एलिमेंट को कॉलम के सेकंड एलिमेंट से मल्टीप्लाई करना होता है और फिर दोनों को ऐड कर देना होता है। ठीक है, अब देखो हम कैसे करते हैं। तो इस वाले रो को हम इस कॉलम से मल्टीप्लाई करें। अब ध्यान से देखो, हम ना इस वाले रो को इस वाले कॉलम से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इस वाले रो को इस कॉलम से। तो three into three nine, two into one two, three into three nine और two into two plus two into one two, nine plus two eleven. फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से, तो three into two six plus two into one two, six plus two eight. फिर इस वाले रो को इस कॉलम से, तो one into three three plus one into one one, three plus one four. फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से वन इंटू टू टू और one into one one, two plus one three. तो ये हो गया ए स्क्वायर। तो आप ए स्क्वायर की जगह यहाँ रिप्लेस कर दो ये eleven four eight three plus A, और ए क्या है, ए ये है three one two one plus B, और identity matrix one zero zero one which is equal to zero. ठीक है, बाद में हमें इक्वेशन दे रखी है ना, तो अब मैंने आपको क्या बताया, अगर हम इक्वेशन दे रहे हो कि हम इन्वर्स उसी के मदद से निकालते हैं, उस इक्वेशन की मदद से। तो आप पहले ए और बी निकालो, उसके बाद यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे ए और बी, और इस इक्वेशन बन जाएगा, इसी इक्वेशन से हम ए इनवर्स भी निकाल लेंगे। तो इलेवन फोर एट थ्री, आप ए को अंदर मल्टीप्लाई करो तो ए तो हर एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई होने वाला है क्योंकि मैट्रिक्स है। Three A two A A A, उसी तरह से यहाँ पे भी B into one B, B into zero zero, B into zero zero, B into one B which is equal to zero. ठीक है, अब सारे को ऐड करो, तो आपने पढ़ा है कि दो मैट्रिक्स को मतलब दो मैट्रिक्स को ऐड कैसे करते हैं, उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड करते हैं। तो यहाँ पे तीन है तो भी क्या फ़र्क पड़ता है, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड कर दो आप। Eleven plus three A plus B, eleven plus three A plus B, उसी तरह से eight plus two A plus zero, eight plus two A plus zero, eight plus two A, और ये हो जाएगा four A plus zero, four A plus zero, और ये हो जाएगा three A plus B, three A plus B which is equal to इस जीरो मैट्रिक्स को आप यहाँ पे ऐसे जीरो जीरो। ठीक है, अब देखो यहाँ पर आपको सब इक्वेट तब करने की ज़रूरत पड़ती है ना जब अलग अलग हो, मतलब मतलब अलग अलग नहीं, मतलब जैसे हायर पावर्स रहे। यहाँ पर तो सिंगल पावर्स है ना, तो कोई दिक्कत नहीं, आप एक को इक्वेट करो और वैल्यू निकालो, काम हो जाएगा। अब देखो इसको इक्वेट कर लो जीरो के, यहाँ से ए की वैल्यू आ जाएगी four plus A equal to zero, और इसको इक्वेट कर लो इसके साथ three A plus B equal to zero. यहाँ से ए क्या हो जाने वाला है, इस फोर को इधर ले आओ माइनस फोर, तो ए हो गया माइनस फोर, माइनस फोर यहाँ पे रिप्लेस करो तो बी क्या हो जाएगा, बी प्लस यहाँ पे माइनस फोर डालोगे माइनस ट्वेल्व, Minus twelve is equal to zero, इस ट्वेल्व को उधर भेजो तो बी इक्वल टू ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। A minus four B twelve, तो बस आप इस इक्वेशन में रख दो, A square plus A minus four A plus B, B क्या है twelve, which is equal to zero. अब देखो इक्वेशन बन गया। अब आप इनवर्स निकालना है ना, अब हमको इनवर्स भी निकालना है, तो आप क्या करो, वो दोनों साइड इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दो, तो multiplying both side by in A inverse, तो ये हो जाएगा A inverse into A square minus four A plus twelve I which is equal to zero, और ये हो गया ए इनवर्स इंटू ज़ीरो। आप अंदर मल्टीप्लाई करो, A inverse into A square minus four A inverse into A plus twelve A inverse into identity, और ये हो जाएगा, आप किसी भी मैट्रिक्स को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो ज़ीरो ही हो जाएगा, तो ज़ीरो। अब देखो, अब आप ए को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करोगे ज़ीरो ही होगा, ठीक है। तो आपने प्रॉपर्टी पढ़ी कि ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, तो हम क्या लिख सकते हैं, ए की पावर एम प्लस एन, मतलब when bases are same power are added two minus one one हो जाएगा, तो हो गया ए माइनस और ए इनवर्स इंटू ए, किसी भी मैट्रिक्स को उसी के इनवर्स से मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, आइडेंटिटी आ जाएगा, तो हो गया आइडेंटिटी। तो ये हो गया four I plus twelve A inverse into I, A inverse हो जाएगा। किसी भी मैट्रिक्स को आइडेंटिटी के साथ मल्टीप्लाई करो कोई चेंज नहीं होता, ठीक है। तो आपको ए इनवर्स चाहिए ना, तो इसको इधर ही रहने दो और इन दोनों को उधर शिफ्ट कर दो। Twelve A inverse which is equal to, ये इधर जाएगा फोर आई माइनस ए, ये हो गया twelve A inverse which is equal to four, identity one zero zero one, ये हो गया माइनस ए। अब देखो ए जो था वो टू ऑर्डर का था, इसलिए हमने आइडेंटिटी भी टू ऑर्डर का रखा, क्योंकि आपको पता है ना कि दो मैट्रिक्स तभी ऐड और सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं जब उनका ऑर्डर सेम हो। तो अगर आप यहाँ पे थ्री ऑर्डर का रख देते तो कैसे सब्ट्रैक्ट कर पाते, नहीं कर पाते। इसलिए ये ऑब्वियस सी बात होती है कि हमें टू ऑर्डर का ही रखना है, ठीक है। थ्री वन टू वन, इस फोर को आप अंदर मल्टीप्लाई करो, फोर अंदर जाएगा तो क्या होगा, सबके साथ मल्टीप्लाई होगा क्योंकि मैट्रिक्स है, तो four into one four, four into zero zero, four into zero zero, four into one four, minus three one two one, ये हो गया।
Twelve A inverse which is equal to four minus three one, corresponding elements को सब्ट्रैक्ट करते हैं, zero minus two minus two, zero minus one minus one और फोर माइनस वन थ्री। ये हो गया ट्वेल्व ए इनवर्स। तो ए इनवर्स क्या हो जाएगा, आप इस वन बाई ट्वेल्व को इधर ले आओ, ये ट्वेल्व को इधर ले आओगे, ये हो जाएगा वन बाई ट्वेल्व, और बाकी ये लिख दो पूरा one minus one minus two three, ये हो गया ए इनवर्स। ठीक है, देखो आप एक बार। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर टेन है, so that the matrix A this is satisfies the equation this and hence find A inverse. मतलब इसको सेटिस्फाई करना मतलब ये चीज़ हमें प्रूफ करना है। यहाँ पे ए ही दिया हुआ है तो मतलब आप ए को इसमें रिप्लेस करो, वो जीरो के मतलब सेटिस्फाई करा, मतलब ये चीज़ आपको दिखाना है। क्या दिखाना है, तो आप कंसिडर कर लो, आपको जो दिखाना है ना, क्या दिखाना है कि A square minus four I minus five I three equal to zero, ये चीज़ दिखाना है। तो आप ये लेके चलो, A square minus four A minus five I which is equal to zero. ठीक है, ए तो है आइडेंटिटी आप लिख ही लोगे, हमें चाहिए ए स्क्वायर, मतलब हमें क्या निकालना है, ए स्क्वायर निकालना है ये चीज़ दिखाने के लिए। तो आप पहले ए स्क्वायर निकालो, हम इस पर बात पर आते हैं। ठीक है, पहले आप ए स्क्वायर निकालो। ए स्क्वायर, ए स्क्वायर कैसे निकालते हैं, तो ए इंटू ए, ए क्या है one two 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 one two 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 one into one two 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 one two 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 one. ठीक है, अब हम दो मैट्रिक्स को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, तो दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने की टेक्निक क्या होता है कि इस वाले मैट्रिक्स को इस वाले मैट्रिक्स के रो को इस मैट्रिक्स के कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, मतलब एक मैट्रिक्स के रो को दूसरे के कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, मान लिया हम करते हैं ऐसा। ठीक है, लेकिन कैसे करते हैं भैया, तो आप देखो, मान लेते हैं कि इस वाले मैट्रिक्स का ये रो है और इस वाले मैट्रिक्स का ये कॉलम है। ठीक है, इसके एक रो में कितने एलिमेंट्स हैं, तीन ही एलिमेंट्स हैं, और इसके एक रो में कितने एलिमेंट, कॉलम, मतलब एक कॉलम में कितने एलिमेंट्स हैं, तीन एलिमेंट्स हैं। अब आप क्या करो ना, फर्स्ट एलिमेंट को फर्स्ट से, सेकंड को सेकंड से एंड थर्ड को थर्ड से। ठीक है, मतलब आपको क्या करना है कि रो के फर्स्ट एलिमेंट को कॉलम के फर्स्ट एलिमेंट से, रो के सेकंड एलिमेंट को कॉलम के सेकंड एलिमेंट से, रो के थर्ड एलिमेंट को कॉलम के थर्ड एलिमेंट से आप मल्टीप्लाई करो और सारे को ऐड कर दो। ठीक है, तो हम ऐसे करते हैं, तो आप करो इस वाले रो को इस कॉलम से, one into one one plus two into two four plus और टू इंटू टू फोर, तो फोर प्लस फोर एट और एट प्लस वन नाइन। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से ऐसे ही करो, one into two two, two into one two और टू इंटू टू टू, तो तीन बार दो है तो इसको हम लिख सकते हैं थ्री इंटू टू, मतलब थ्री इंटू टू सिक्स, ठीक है। फिर इसी तरह से इस वाले रो को इस कॉलम से one into two two, two into two four, कुछ तो गलती करा है हमने, one into two two, two into one two और two into two four, four ना आएगा, और two plus two four, four plus four eight हो जाएगा। वही यहाँ पर भी एट आता है, आप इसको मल्टीप्लाई करके देखना, शायद से यही बनता है मेरे हिसाब से, ठीक है। एक बार हम जल्दी जल्दी कर देते हैं आपके लिए। इस वाले रो को इस कॉलम के लिए करना है तो one into two two, two into two four, two plus four six और टू इंटू वन फिर से टू, तो सिक्स प्लस टू एट। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से one into two two, one into two two और two into two four, four और ये भी फोर, तो फोर प्लस फोर एट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से, तो two into two four, four, one into one one और टू इंटू टू फोर, देख लो नाइन बन रहा है, फोर प्लस एट फोर एट और एट प्लस वन नाइन। फिर इसके लिए आप देखो इस वाले रो और इस कॉलम को करो, two into two two, one into two two, two into two four और वन इंटू टू टू और टू इंटू वन टू, देख लो आप एट बन रहा है। फिर यहाँ पे भी आप देख लो two into one two, two into two four और वन इंटू टू, तो टू प्लस फोर सिक्स और सिक्स प्लस टू एट। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से, तो two into two four, four plus two, देखो two into one two, four plus two six और वन इंटू टू टू, तो सिक्स प्लस टू एट, ठीक है। फिर नेक्स्ट ये नाइन बनना चाहिए, तो two into two four, two into two four और वन इंटू वन वन, तो फोर प्लस फोर एट और एट प्लस वन नाइन, ठीक है। तो यही बनेगा। अब देखो ये तो कैलकुलेशन है ना, इसलिए हमने जल्दी जल्दी कर दिया। आई होप आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा कैसे हम कर रहे हैं, ठीक है। और मैंने एक दो तो अच्छे से करके बताए हैं, बाकी तो आप खुद भी कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं। ए स्क्वायर हमको ये चीज़ दिखाना है ना, तो आप ए स्क्वायर इसकी वैल्यू यहाँ पे रिप्लेस करो, nine eight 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 nine eight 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 nine minus four A, A है one two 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 one two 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 one minus five और आई थ्री मतलब one zero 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 one zero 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 one.
ठीक है, nine eight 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 nine eight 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 nine minus, आप इस फोर को अंदर मल्टीप्लाई करो तो फोर कैसे मल्टीप्लाई होगा, हर एलिमेंट के साथ, क्योंकि मैट्रिक्स है। तो four into one four, four into two eight, four into two eight, four into two eight, four into one four, four into two eight, four into two eight, four into two eight, four into one four, minus इस फाइव को आप अंदर मल्टीप्लाई करो, five into one five, five into zero zero, five into zero zero, five into zero zero, five into one five, five into zero zero, five into zero zero, five into zero zero और फाइव इंटू वन फाइव। ठीक है, अब आप इन दोनों मैट्रिक्स को सब्ट्रैक्ट करो तो दो मैट्रिक्स को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को सब्ट्रैक्ट करते हुए। तो nine minus four five, eight minus eight zero, eight minus eight zero, eight minus eight zero, nine minus four five, eight minus eight zero, eight minus eight zero, eight minus eight zero, nine minus four five. अब हम देखो ये दोनों मैट्रिक्स अलग अलग थोड़े ही है, एक ही है, तो ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स कैंसिल होगा, जीरो बन जाएगा, प्रूफ हो गया। दैट इज हम कहाँ से चले थे, हम A square minus four A minus five I से चले थे और ये हमने जीरो प्रूफ कर दिया। तो ए इसको सेटिस्फाई कर रहा है, हमें यही दिखाना था कि ए इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तुम्हारा प्रूफ हो गया। तो आप लिखना चाहो तो थोड़ा सा लिख देना कि दस ए सेटिस्फाइजेस दिस इक्वेशन। कौन सा इक्वेशन भैया, तो ये वाला A square minus four A minus five I three which is equal to zero. ठीक है, देखो आप एक बार फिर अब हमको इन्वर्स निकालना। तो हम, मैंने आपको बताया कि जब भी हमें इक्वेशन दे रखी हो तो हमें हमें फॉर्मूला की मदद नहीं लेनी है। ठीक है, जब भी इक्वेशन दे रखी हो इस तरह टाइप का, इसको पहचान लो आप, एक बार पहचान लो कि ऐसा इक्वेशन जब भी नजर आए और आपको इन्वर्स निकालने बोले तो हमेशा इस इक्वेशन की मदद से आपको इन्वर्स निकालना है। और कैसे निकालना है तो ये कुछ भी नहीं करना, बस इस इक्वेशन में आपको ए इन्वर्स मल्टीप्लाई कर देना, इन्वर्स अपने आप आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो नाउ आप इसको लेके चलो A square minus four A minus five I which is equal to zero. ठीक है, आपको इन्वर्स निकालना है, तो अभी मैंने आपको बताया इन्वर्स निकालने के लिए क्या करना है, दोनों साइड ए इन्वर्स से मल्टीप्लाई करना है। तो अब मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाइंग Both side by A inverse. तो A inverse into A square minus four A minus five I which is equal to zero. यहाँ पे भी कर लो ए इनवर्स इंटू ज़ीरो, ठीक है। इसको इसके साथ A inverse into A square minus four, four तो कांस्टेंट है बाहर, A inverse into A minus five A inverse into I which is equal to क्या हो जाएगा। अब देखो किसी भी मैट्रिक्स को ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई करो तो ज़ीरो हो जाएगा, ए इंटू ज़ीरो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। फिर आपने प्रॉपर्टी पढ़ा होगा ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन क्या होता है, when bases are same powers are added, A की पावर एम इंटू ए की पावर एन होता है ए की पावर एम प्लस एन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए की power two minus one one हो जाएगा, मतलब ए हो जाएगा। और किसी भी मतलब ए इनवर्स इंटू ए क्या होता है, आइडेंटिटी के इक्वल होता है। किसी भी मैट्रिक्स को उसी के इनवर्स से मल्टीप्लाई करो तो वो आइडेंटिटी के इक्वल होता है। तो ये हो गया four I minus A inverse into I, मतलब ए को किसी भी मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो वही मैट्रिक्स, मतलब कोई चेंज नहीं होता, वही मैट्रिक्स आ जाता है, ठीक है। तो ये वही ए इनवर्स आ जाएगा, ए इनवर्स है तो ठीक है। हमें ए इनवर्स निकालना है ना, तो आप इसी को इधर शिफ्ट कर दो, इसको इधर शिफ्ट करोगे तो ये हो जाएगा A minus four I which is equal to five A inverse. तो यहाँ से हमें ए इनवर्स मिल जाएगा। तो आप इस फाइव ए इनवर्स को इधर ले आओ और ये हो गया ए माइनस फोर आई, ठीक है। तो आप आई और ए रिप्लेस करो, आपका ए इनवर्स निकल जाएगा। ए, ए क्या है, one two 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 one two, आप देख लो ए ही ना, आप यहाँ पे भी देखो, देख सकते हो ए ए टू टू वन, यहाँ पे भी देख सकते हो minus four I one zero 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 one zero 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 one, ठीक है। आप इस फोर को पहले मल्टीप्लाई करो, one two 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 one two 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 one minus इस फोर को अंदर मल्टीप्लाई करोगे, four into one four, four into zero zero, four into zero zero, four into zero zero, four into one four, four into zero zero, four into zero zero, four into zero zero, four into one four, ठीक है, कुछ ऐसा। अब आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करो, तो दो मैट्रिक्स को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को सब्ट्रैक्ट करते हैं।
तो five A inverse which is equal to one minus four minus three, two minus zero two, two minus zero two, two minus zero two, one minus four minus three, two minus zero two, two minus zero two, two minus zero two और वन माइनस फोर माइनस थ्री, ये हो गया। अब फाइव ए इनवर्स के इक्वल ये है, इस फाइव को आप इधर ले आओ, ए इनवर्स हो जाएगा, तो A inverse which is equal to one upon five और ये minus three two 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 minus three two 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 minus three, ठीक है। तो आप देखो एक बार, ये हमारे पास इनवर्स है, आप देखो एक बार।